हेलो एव्रीवन, वेलकम टू पहल अकेडमी, पहल अकेडमी की यूट्यूब चैनल पर आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम एक निया टोपिक है, जो अभी आल फिलाल में आपने न्यूज पीपर में भी पढ़ा होगा कि ERCP, ERCP तो खहर बहुत पहले सी, जो राजस्तान में एक इंपोर्टन टोपिक रहा भी है और यह क्या हर एकजाम का एक महतेपुरून टोपिक है खासकर R.S. Means की बात करी, तो R.S. Means में दस नंबर का कोशन पूछा गया था पूर्वी नहर प्रियोजना, सिर्फ इतना लिखावा था ERCP और यह ERCP फिलाल फिलाल में चर्चा का विश्य बना हुआ है क्यों बना हुआ है? क्योंकि एक संसोदित P.K.C. ERCP प्रियोजना नाम से इसको नेया रूप दिया गया है, ठीक है? तो इस पर हम आजे डिस्कस करेंगे तो इस पर डिस्कसन सुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा R.S.Mains के लिए जो तियारी करें हैं, उनको बता देती हूँ कि R.S.Mains का जैसे आप आपने को टाइम आप काफी अच्छा मिल चुका है सबको तो उसमें क्या हुआ, टेस्स सीरीज का सबसे इंपोर्डेंट रोल होगा तो टेस्स सीरीज इतना ज़्यादा लिख सकते हो, उतना ही बेनिफिट होगा क्योंकि तियारी तो जो टाइम दिया गया था, उसमें सबकी ओल्मोस्ट हो चुकी है और नई भी वी तो साथ में तियारी, साथ में लिखना जारी रहेगा तो पेपर 4 के टेस्स सीरीज है, वो यहाँ 11 फरवरी से पहला अकेडमी नई रूप में वापस से स्टार्ट कर रही है तो आप 11 फरवरी से टेस्स सीरीज को जोइन कर सकते हो, ओफलाइन भी और ओनलाइन दोनों मोड में रहेगी ठीक है, तो चलो अब अपने टोपिक पे आते हैं, यह क्या टोपिक है संसुदित PKC, ERCP, प्रियोजना, मोडिफाई PKC और ERCP है PKC क्या है, PKC शिरफ नाम दिये PKC, तो यह है आपका कि PKC जो पारवती, काली सिंद और चंबल PKC का फूल फॉम है, पारवती, काली सिंद और चंबल ठीक है, चंबल परियोजना और ERCP, आप सब को पता होगा, नहीं भी पता है, तो ERCP है, इस्टरन राजस्तान केनाल प्रोजेक्ट, पूर्वी राजस्तान नहर परियोजना ठीक है, तो इनको मोडिफाई किया गया, मोडिफाई रूप में लाए गया, इनको लिंक किया गया है तो ये फ्याल फिलाल में क्यों चर्चा में रही, क्या आपने न्यूजबेबर में भी पढ़ाऊगा, कि क्या 28 जनवरी 2024 को एक त्री पक्षे MOU पर साइन हुए हैं, किस किस की बीच में, हिंदर सरकार, राजस्तान और मध्यपरतेश, हिंदर राजस्तान और मध्यपरतेश सरकार के बीच में MOU पर साइन हुए हैं, कब हुए? 28 जनवरी 2024 को, ये न्यूज रही थी, ठीक है, आपको न्यूज देखी रही है, तो अब अपने को ये है कि बहुत ही इंपोर्टन टोपिक बन जाता है, खासकर RS मेंस के लिए, पहले जब ये चर्चा में था, तब पूर से संभावना बंद रही है, तो अपने को पता होना चाहिए कि संसोदित PKC-ERCP परियोजना है क्या, इसको समझने के लिए पहले अपने को PKC समझनी पड़ेगी, फिर ERCP को देखना होगा और फिर दोनों को कमबाइन रूप में देखेंगे, ठीक है, तो चलो देखते हैं, PKC परियोजना क्या है, PKC लिंक मैंने बता दिया, पारवती, काली, सिंद, चंबल, ठीक है, तीनों को लिंक परियोजना है, ये, अब क्या है कि पारवती, काली, सिंद, चंबल, लिंक परियोजना ये अब की नहीं है, उन्नी सो असी में क्या हुआ था, कि उस टाइम केंद्रि उसमें क्या करना है कि जो काले सिंध और चंबल नदी है उसको लिंक कर लें की बाते घी मिंगे थैं कालीसंद्द्चीमबल लिंक है उनके लिए及 रिपोर्ट क्यार करेश में रिपोर्ट प्रशारीत कर दी कि ठीक है इसमी कहा कि कालीं सिंद्ध में ने वाज नदी और एक कालीसिंद नदी इन की पानी को चंबल नदी में मोडनी का प्रस्ताव रखा गया चंबल की तरफ मोडना है वहाँ से राणा परताब सागरबान्द या गांदी सागरबान्द है जहां बनाए हुआ अपने राजस्तान जोग्रोफी में पड़ी रखा है तो राणा प्रताब सागरबांद जोजवार गांधी सागरबांद है वहाँ पर चंबल नदी में काली सिंद और निवाज नदी के पानी को मोडने का प्रस्ताव दिया गया था तो यह उस टाइम की परियोजना थी P.K.C. लिंक परियोजना ठीक है अब अपने देखते हैं कि फिर E.R.C.P क्या थी E.R.C.P इस्टरन राजस्तान केनाल प्रोजेक्ट है E.R.C.P क्या है कि राजस्तान 2019 में इस प्रस्ताव को लेकर राजस्तान सरकार आई थी ठीक है यह भी क्या है कि इसमें क्या हुआ कि पूर्वी राजस्तान नहर प्रियोजना है इसमें क्या था कि जो राजस्तान की पूर्वी राजस्तान की जो जिल्ले हैं उनमें अपने को पताई सीचाई कि जल की उपलब्दता कम थी तो उस पानी की आउशकता को पूरा करने के लिए प्रियोजना बनाएगी कि काली सिंध, पारवती, मेज और चाकन ये नदी बेसिन है इन चार नदी बेसिन में जो मौन्शुन के दोरान अत्रिक्त जल आ जाता है, काफी जल होता है, अधिसेस होता है उस पानी का यूज करके अपने को अंत्र बेसिन में अस्ताना अंत्रित करना है, कहाँ पर बनास, गंबीरी, बान गंगा और पारवती, पारवती ये अलग है, इन में पानी की कमी रहती है, वहाँ उस अत्रिक्त जल को डालना है तो इन लग्यों को लिंक करना है, ताकि जो पानी की कमी वाले छेतर है, वहाँ पर पेजल की, सिचाई की आवशक्ता है, वो पूरी हो सके, और अध्योगिक आवशक्तां को भी पूरा किया जा सके तो ये परियोजना का प्रस्ताव लेके आए थे, 2019 में, तो इस से अगर ये परियोजना होती, तो इस लागू होती, तो कितने जिले होती, 13 जिले होती, 13 जिले, और इसको बनानी ये कहा गया कि 2021 में इस परियोजना को पूरा करना है, ठीक है, और इसमें लगबग 40,000 करोड गीराजी लगत jugar बताएगी इतना 1,000 करोड कि लगत आएगी दोजारी का उनमें इस परियोजना को पूरा करना था इसमें तीरा जिले थे क्वहिंद रोगज तू है एस एलवर बर्धपूर दोलपूर करोली पर नहीं। तो चार चार आठ और श्वाई मादवपूर, दोशा, जेपूर, अजमेर और टॉंग ये तीरा जिले इसके अंतरगत लाबानवीत होने हैं, ठीक है, तो इन में क्या है पीने की रोजयोगिक पानी उपलब्दे कराया चाहिएगा, ये थी आपकी ERCP परियोचना, ठीक है, इस और ये दोलपूर, ये चार तो ये होगे, दोशा, जेपूर, अजमेर, टॉंग और श्वाई मादवपूर, और इधर याड़ोती वाले बुंदी, कोटा, जालावाट, और बारा, ठीक है, ये तेरा जिले इसमें सामिल थे, तो इससे क्या होगा, अगर राजस्तान को अगर देखें तो किसान परवाइत होंगे, विसे उनको लावानवित होंगे, तो 25 लाजस्तान परिवार लावानवित होंगे, और राज्य की 40 परशेंट अबादी है, उनको पिये जल मिल सकेगा, ये इनके फायदे हैं, ERCP के, ठीक है? अब अपने देखते हैं कि अब जो क परियोजने अभी लागू नहीं हो पाई तो इस समझोता किया गया अब किया गया संसोदित किया गया पीकेसी और इयार सीपी दोनों को कि लागत यह थी अब जो वर्तमान में यह चींज आ गया है इसमें बदला हो गया है और दूसरा कि आपको पता होगा कि अब एर सीपी अमेशा चर्चा में रहे गया है तो स्टार्टिंग में किया इसमें ने बताए इसकी लागत है 37,000 क्रोड तो उस टाइम बताए थी 40,000 क् कि मांग भी पिछली गवर्मेंट ने की थी भी राष्ट्य दरजा इसे दिया जाना चाहिए और राष्ट्य दरजा देना के लिए रिपोर्ट परस्तूत की थी लेकिन इसे राष्ट्य दरजा उस टाइम दिया नहीं जासका क्योंकि कुछ मानक होते हैं जो जिनके आधार अपरी नेराष्ट्य दरजा दिया जा सकता है वो मानक कहीं न कहीं पूरा नहीं कर पा रहे थे तो यह सा मांदंड में विचलन भी आ रहा था कि 50% निरबरता के कारणिया जर्चा में हुई थी यह होता है कि जो जल का बाहाव है उसमें उपलब दता हमें सांज उपलब दत है जो निरबरता है वो 75% के बने रहने चाहिए यह मांदंड थे लेकिन यहां ERCP 50% के निरबरता को पूरा कर पा रही थी इससी मद्य परदेश है वो सहमत नहीं था ठीक है तो फिर इसको कहा इसके सुझाव के रूप में दिया गया टास्क पोर्ष नेकाथ PKC लिंक नहर प अस्ताक्सर हुए है 28 जनवरी 2024 को ठीक है तो इस वज़े से इसकी जरूरत थी अब इसको इस समझोते पर अस्ताक्सर हुए है अब देखते हैं कि संसोधित PKC ERCP क्या है तो संसोधित PKC तो नाम तो आपको पूरा लिखना है लिखो तब संसोधित PKC पारवती काले सिंद्य चंबल और इस्टरन राजस्तान के नाल प्रोजेक्ट दोनों को लिंक करने की बातें कहीगी है तो एक तो यह हो जाएगी अंतर राज्य नदी जोडो परियोजना अंतर राज्य मतलब दो राज्यों की एक परियोजना होगी तो जैसे यह तो आपको पता ही हो गया राजस्तान और मध्यपरदेश दोनों की परियोजना है और इसमें केंदर सरकार भी सामिल है तूसरा व में विस्तरत पर योजना रिपोर्ट है उस पर काम चल रहा है और इसमें राजस्तान मध्यपरदेश के इंदर के साथ समझोता ग्यापन की योजना बनाएगी है वो समझोता ग्यापन अभी साइन हुए अब अगी इस पर काम करेगा अब यह होगा जो जल का बटवारा है वो किसी साब से होगा कितना जल बंटवारा मध्यपरदेश को कितना राजस्तान को और जो लागत लगेगी वो उसका साजाकरान भी कितना लागत है वो लगेगी जिसमें कितना राजस्तान को देना होगा कितना मध्यपरदेश को कितना केंदर सरकार को फिर किर्यानवन तंतर क कौन करियानवन तंतर होगा और उसका मेनेजमेंट है वो कोने करेगा इसमें ये संसोदित PKS ERCP में इन बातों को ज्यान में रखा जाएगा तो ये इसमें होगा कि मैं इसी वज़े से ERCP लागू नहीं हो पा रही थी कि कुछ कहीं न कहीं लागत का और कियानवन तंतर का परभ अजस्तान को क्या क्या लाब होंगे तो मोटे मोटे तीन टोप पॉइंट तो मैंने आपको बता दी हैं वो लिखने लिखने हैं इसमें आपको सबसे पहरे बताना है कि 13 जिले हैं उसको पीने का पानी और अध्योगी का पानी उपलब्द में हो जाएगा मध्यपरदीस है ते उसका मालवा और चंबल दोनों छेतर को लाब मिलेगा तीरा जिले हैं तेरा मध्यपरदीस में दोनों लाबानमीत होंगे ठिक है और दोनों राज़यों में 2.8, 2,8 LK 2.8 LK 222 ध यानी मध्यपरदीस का 2.8 LK ठर और राजस्तान का 2.8 LK ठर याने dus लाबानमीत होगा उपलब्द हो सकेगे ERCP के तैट पूरी राजस्तान के मैंने 13 जिले बताई दिये 13 जिले हैं उनमें पियजल उपलब्द होगा इस प्रियोजना से 13 जिले के लगव 25 लाख भी किसान परिवार है वो परभावित होंगे उनको लावानवित होंगे और द्राजे की टोटल जनसेंग्या देखे तो 40% है आबादी है उनको पियजल उपलब्द होस केगा तो इसे अब पानी की उपलब्द दता होगी तो बूजल के स्तर में वर्दी होगी इसे करशी उत्पादन बढ़ेगा करशी उत्पादन बढ़ेगा तो किसानों की आए बढ़ेगी किसानों की आए बढ़ेगी रोजगार के उसर बढ़ेगा और रज्य का विकाश होगा ERCP के टैताने वाले छित्र में ओद्योगी का उशक्ताओं के लिए भी पानी उपलब्द होस कीगा तो यह आपके फाइदी है इनके लाब है जो पॉइंट्स है वो आपको याद रखने है तो यह आपकी ERCP प्रियोजना जो संसो दित जो PKC ERCP प्रियोजना है उसकी बारे में डिटेल से लिखा गया है अब आप इसको लिखना चाहो तो एक पेज में आप इसको कोशन के रूप में लिख सकती हो इन पॉइंट्स को डालके तो आप अच्छे सी यह आपका कोशन त्यार हो जाएगा तो आज हम यह टोपिक के हैं समाप्त करते हैं अगली टोपिक के साथ फिर मिलेंगे और आप अपने टेस्स सीरीज जरूर कंटिन्यू कीजिए और और कोई मेटर के समबंद में आपको कोई जानकारी लेनी है तो आप हम से कॉंट्रेक्ट कर सकती हैं और पहल अकैडमी एप को डाउनलोड करके उसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी Thank you, thank you so much